जय श्री राम। सिंह राशि के दोस्तों, हाजिर हैं आपका दैनिक राशिफल लेकर। मैं हूं आचार्य के तिवारी। दोस्तों, बात करेंगे गुरुवार 19 सितंबर का दिन आपके लिए कैसा रहेगा। तो आइए राशिफल जानने से पहले आज के पंचांग के बारे में जानते हैं। आज गुरुवार 19 सितंबर 2024, अश्विन कृष्ण पक्ष की द्वितीय तिथि, विक्रमी संवत 2081। आज का सूर्योदय छह बज के आठ मिनट पर होगा, तो यहाँ आज का सूर्यास्त छह बजकर इक्कीस मिनट पर होगा। आज के दिन चंद्रमा मीन राशि में रहेंगे सुबह पाँच बज के पंद्रह मिनट तक, उसके बाद मेष राशि में प्रवेश कर जाएंगे। बात करते हैं मुहूर्तों के बारे में, तो ब्रह्म मुहूर्त रहेगा चार बज के चौंतीस मिनट से पाँच बज के इक्कीस मिनट सुबह तक। अभिजीत मुहूर्त रहेगा ग्यारह बज के पचास मिनट से बारह बज के उनतालीस मिनट तक। विजय मुहूर्त रहेगा दो बज के सत्रह मिनट से शाम तीन बज के छः मिनट तक। आज के दिन अमृत काल का समय रहेगा तीन बज के आठ मिनट सुबह से लेकर बीस सितंबर को चार बज के बत्तीस मिनट सुबह तक। आज के दिन सर्वार्थ सिद्धि योग भी बन रहा है आठ बज के चार मिनट सुबह से लेकर बीस सितंबर को सुबह छः बज के नौ मिनट तक। तो ये थे आज के शुभ मुहूर्त। इन शुभ मुहूर्तों में आप कोई भी शुभ कार्य प्रारंभ कर सकते हैं। आज का राहु काल का समय रहेगा एक बज के छियालीस मिनट दोपहर बाद से तीन बज के अठारह मिनट शाम तक। राहु काल के समय किसी भी शुभ और अच्छे कार्यों की शुरुआत ना करें। अब आइए जानते हैं आपके राशिफल के बारे में। सिंह राशि के दोस्तों, आज का दिन आपके लिए मन की इच्छा की पूर्ति के लिए रहेगा, क्योंकि आज चंद्रमा आपके भाग्य भाव में गोचर कर रहे हैं। नौकरी में कार्यरत लोगों को किसी दूसरी नौकरी के ऑफर आने की संभावना है। आपका धन यदि कहीं फंसा हुआ था तो आपको वापस मिल सकता है। आपकी सेहत पहले से बेहतर रहेगी। आप अपनी किसी गलती को दूसरों पर डालने की कोशिश ना करें। विद्यार्थी अपने ज्ञान में वृद्धि के लिए कुछ एक्स्ट्रा किसी कोर्स में दाखिला ले सकते हैं। आपके घर, मकान आदि खरीदने का सपना आज पूरा होगा और आप यदि कोई लोन आदि अप्लाई करेंगे तो वह भी आज आपको आसानी से मिल सकता है। आज का दिन मान सम्मान में वृद्धि लेकर आएगा। आपकी यश व कीर्ति बढ़ेगी। आपके चारों ओर का वातावरण बहुत बेहतर रहेगा। आपको घर व बाहर के कामों में संतुलन बनाकर चलने की जरूरत होगी, नहीं तो लोग आपसे नाराज हो सकते हैं। आपकी किसी लंबे समय से रुके हुए कार्य के पूरा होने में कुछ समस्याएं आएंगी, लेकिन बहुत देर तक यह समस्या स्थित नहीं रहेगी। बिजनेस में आप किसी से सलाह मशवरा ले सकते हैं, लेकिन आपको कोई गलत आदमी सलाह दे सकता है, इसका आपको आज ध्यान रखना होगा। आपकी किसी गलती को लेकर आपको अपने अधिकारियों से माफ़ी भी मांगनी पड़ सकती है। सिंह राशि के दोस्तों, आज का दिन आपके लिए सकारात्मक परिणाम लेकर आएगा। कोई धन संबंधित समस्या अगर आपको है वह आज आपकी हल होती हुई नजर आएगी। माता पिता की सेवा के लिए भी आपको समय निकालेंगे, लेकिन आपको किसी काम को लेकर बहसबाजी में पड़ने से बचना होगा। विद्यार्थियों की यह शिक्षा में कुछ समस्या आ रही थी तो उन्हें दूर करने के लिए वह अपने गुरुजनों से सलाह ले सकते हैं। आपको जीवन साथी का सहयोग और सानिध्य भरपूर मात्रा में मिलेगा। ननिहाल पक्ष से आपको धन लाभ मिलने की संभावना भी बन रही है। साथ ही आज का दिन आपके लिए किसी प्रॉपर्टी संबंधित मामले में अच्छा रहने वाला है, लेकिन आपको उसके ज़रूरी कागजातों पर भी पूरा ध्यान देने की आवश्यकता है। आप अपने रोज़मर्रा के कामों को लेकर थोड़ा परेशान रह सकते हैं। किसी से यदि आपने कोई वादा किया है तो आपको उसे पूरा करने में थोड़ी समस्या आ सकती है। नौकरी में कार्यरत लोगों को कोई अतिरिक्त काम मिलने से वह परेशान रहेंगे। इसके लिए वह अपने सहयोगियों से मदद भी ले सकते हैं। आप जीवन साथी के साथ कहीं घूमने फिरने जाने के लिए समय निकालेंगे, जिससे दोनों के बीच में चल रही जो भी गलतफहमियां हैं वह दूर हो जाएंगी। सिंह राशि के दोस्तों, आज आपकी आर्थिक स्थिति बेहतर रहेगी, लेकिन आप अपने अनावश्यक कामों को लेकर परेशान रहेंगे। आपको लाभ मिलने के योग बनते दिख रहे हैं। आपको किसी से कोई वादा करने से बचना होगा। आपकी संतान आपकी उम्मीदों पर आज खरी उतरेगी। दोस्तों के साथ आप कुछ समय मौज मस्ती करने में भी व्यतीत करेंगे। आपका मन किसी बात को लेकर परेशान रहेगा। धर्म कर्म के कार्यों में भी आपकी आज विशेष रुचि देखने को मिलेगी। आपका कोई रुपए पैसों से जुड़ा मुद्दा आज सुलझता हुआ नजर आएगा। इसके साथ ही आज का दिन आपके लिए लंबे समय से रुके हुए कार्यों को पूरा करने के लिए रहेगा। संतान आपकी उम्मीदों पर आज खरी उतरेगी। परिवार में बड़े सदस्यों के साथ मिलकर आप कुछ पारिवारिक समस्याओं पर बातचीत करेंगे। आपने धन यदि बिना सोचे समझे किसी योजना में लगाया है तो उसमें फंसने की संभावना है। आप अपने कामों को लेकर योजना बनाकर आगे बढ़ेंगे तो ही अच्छा रहेगा। आज के दिन आप अपनी वाणी व व्यवहार पर नियंत्रण रखने का प्रयास करें। इसके साथ ही आज का दिन आपके लिए तरक्की दिलाने वाला भी रहेगा। आपका बिजनेस पहले से ज़्यादा बढ़ेगा, जिससे आपको खुशी होगी और आपकी आर्थिक स्थिति भी बेहतर होगी। साथ ही परिवार की जिम्मेदारियों पर आज आप पूरा ध्यान देने वाले हैं। तो सिंह राशि के दोस्तों, यह था आज आपका राशिफल। कल फिर से एक नए राशिफल के साथ हम आपके साथ होंगे। जय श्री राम।